प्रेंट्स हम लोग 5th class का grammar section पढ़ेंगे चलिए आए स्टार्ट करते हैं first chapter हमने पढ़ाता noun और second chapter पढ़ेंगे noun numbers यानि की जो हमारे noun होते हैं वो किते numbers के होते हैं यानि की कौन-कौन से वचन के होते हैं numbers मतलब वचन होते हैं तो there are two nouns यानि की जुर नाउन के numbers होते हैं सब्छला होता है singular second is plural singular क्या होता है singular का मतलब होता है एक वचन यानि की जिसके बार में एक चीज के बार में बात करते हैं वो हमारे singular कहलाता है next होता है हमारे plural plural मतलब एक से जादा हो तो देखिए धर नाउन the noun यानि कि जिसमें एक के बार में बात हो रही हो एक से जादा के बार में बात हो रही हो वह हमारे प्रूरल में आते हैं तो इसमें नियम होते हैं कि कैसे हम singular से उसको प्रूरल बनाएंगे तो next हमारा how to form the plural nouns यानि कि singular को plural कैसे बनाएंगे तो देखिए rule number one कहता है हमारा to a singular noun ending a y with the vowel before it is the plural formed by the adding as only as तो जो हमारा singular होगा जिसकी ending, जिसकी spelling की ending y से होगी उसमें हम as चोड़ देंगे तो देखिए ब यानि कि boy boys okay, donkey okay, next हमारा next हम लोग rule देख लेते हैं second जो rule number two singular noun ending a sssshchx और become a plural by adding a es यानि कि जो हमारी एकवचिन की जो spelling होती है, उनकी ending जिसमें sssshchx आएगा तो उसमें हम लोग es चोड़ देंगे, जैसे address address, address में double s आ रहा है तो हम इसमें es जोड़ दें addresses, arch, arches, us, asses, ash, asses ok class आज के लिए इतना ही, next में हम इसके आगे के rules पढ़ेंगे, thank you class